आज हम एक नए चैप्टर को शुरू करने जा रहे हैं, जिसका पहला टॉपिक है elementary particles. इस चैप्टर का विषय ही वैसे elementary particles है। आज हम इस बारे में ही बात करेंगे कि elementary particles क्या होते हैं और उनका क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण कैसे किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि elementary particles या मूलभूत कण क्या होते हैं। Elementary particles are those elementary constituents out of which all matter in this universe is considered to be made of. हम ये मानते हैं कि जो पूरा ब्रह्मांड बना है, इसमें जो हर वस्तु, हर पदार्थ बना है, वो कुछ मूलभूत कणों से मिलकर बना हुआ है। ये जो मूलभूत कण हैं या जो elementary particles हैं, इनकी एक खास कुछ चार्ज होता है, उनका कुछ खास मास होता है, स्पिन होती है और उनका लाइफ टाइम होती है। ये एलिमेंट्री इस सेंस में कहे जा सकते हैं कि ये पार्टिकल्स यानी elementary particles या मूलभूत पार्टिकल्स स्ट्रक्चरलेस होते हैं। स्ट्रक्चरलेस का मतलब ये हुआ कि हम इनके स्ट्रक्चर को किन्हीं दूसरे कणों के द्वारा नहीं समझा सकते। हम ये मानते हैं कि कोई भी पदार्थ जो बना है वो कुछ मूलभूत कणों से बना है, मूलभूत कणों की कुछ विशेषताएँ हैं, लेकिन ये जो मूलभूत कण हैं या elementary particles हैं, ये किसी दूसरे कणों के द्वारा नहीं बने हैं। या हम यह भी कह सकते हैं कि ये मूलभूत कण, इनका जो स्ट्रक्चर है वो हम दूसरे कणों के द्वारा नहीं समझा सकते। तो अब हम बात करेंगे कि इनका वर्गीकरण कैसे किया जा सकता है। तो आप इस टेबल में देख सकते हैं, यहाँ ये जो चित्र बनाया गया है इसमें elementary particles को सबसे पहले दो भागों में बांटा गया है। पहला भाग है, पहली जो श्रेणी है वो है बोसॉन्स पार्टिकल्स की, और दूसरी जो श्रेणी है वो है फर्मियोन्स पार्टिकल की। तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि बोसॉन्स और फर्मियोन्स में क्या अंतर है। बोसॉन पार्टिकल्स की एक कैटेगरी है, ये कोई अपने आप में पार्टिकल नहीं है बल्कि पार्टिकल्स की एक कैटेगरी है। और इस कैटेगरी में वो पार्टिकल्स आते हैं जिनकी इंट्रिंसिक एंगुलर मोमेंटम या जिनकी स्पिन या तो ज़ीरो होते हैं या एच क्रॉस के मल्टीपल में होते हैं, इंटीग्रल मल्टीपल में होते हैं। ये तो एक विशेषता है। दूसरी विशेषता इसी कैटेगरी में पार्टिकल्स की ये है कि ये सभी पार्टिकल्स बोस आइंस्टीन स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं।
तो मुख्य रूप से ये दो विशेषताएँ हुई। इसके अलावा एक ख़ास बात यह है कि बोसॉन्स की कैटेगरी में जो भी पार्टिकल्स आते हैं वो फील्ड पार्टिकल्स होते हैं। फील्ड का मतलब वो किसी न किसी फील्ड को डिनोट करते हैं या किसी न किसी फील्ड से एसोसिएटेड होते हैं। जैसे हम बात करें यहाँ पर बोसॉन्स में सबसे पहले फोटॉन। फोटॉन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का एसोसिएटेड पार्टिकल है, ग्रेविटॉन ग्रेविटेशनल फील्ड का एसोसिएटेड पार्टिकल है और मीसॉन न्यूक्लियर फील्ड का एसोसिएटेड पार्टिकल है। इसमें जो सबसे स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन को जो पार्टिकल दर्शाता है वो मीसॉन्स की कैटेगरी में आते हैं और जो वीक इंटरेक्शन को शो करता है वो फोटॉन और ग्रेविटॉन की श्रेणी में श्रेणी में आते हैं। इसके बाद हम मीसॉन्स को फिर से क्लासीफाई कर सकते हैं। फोटॉन अपने आप में एक पार्टिकल है, ग्रेविटॉन अपने आप में एक पार्टिकल है, लेकिन मीसॉन्स एक पार्टिकल की कैटेगरी है जो न्यूक्लियर फील्ड को दर्शाती है। इस श्रेणी में फिर कुछ विभिन्न प्रकार के पार्टिकल्स हैं जैसे pions, kaons and eta meson. Pion फिर दो कैटेगरी है पायोन्स में, पाई प्लस और पाई ज़ीरो। केयॉन्स में भी इसी तरह है, के प्लस और के ज़ीरो। ईटा मीसॉन एक ही प्रकार का होता है। तो कुल मिला के इस बोसॉन्स की कैटेगरी में जो पार्टिकल्स हम लिख सकते हैं वो हुए photon, graviton, pi plus, pi zero, K plus, K zero और ईटा मीसॉन। तो ये सारे पार्टिकल्स किसी न किसी फील्ड को से एसोसिएटेड होते हैं। अब हम बात करते हैं फर्मियोन कैटेगरी की। तो प्रश्न ये उठता है कि बोसॉन्स और फर्मियोन्स में क्या अंतर है। जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि बोसॉन्स वो पार्टिकल्स हैं जिनमें इन पार्टिकल्स की जो स्पिन है वो या तो ज़ीरो होती है या एच क्रॉस की इंटीग्रल मल्टीपल होती है। तो इसी आधार पर फर्मियोन्स वो पार्टिकल्स की कैटेगरी है जिन पार्टिकल्स की स्पिन हमेशा एच क्रॉस की हाफ इंटीग्रल मल्टीपल होती है। एक बात तो ये हुई। दूसरा, ये हमेशा जो पार्टिकल्स हैं फर्मियोन्स वो फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं। अब फर्मियोन्स को फिर हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो है लेप्टॉन्स और दूसरा है बेरियॉन्स। लेप्टॉन्स ये एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब है लाइटर। तो लेप्टॉन्स वो कैटेगरी के पार्टिकल्स हैं जो बेरियॉन्स की तुलना में थोड़े हल्के होते हैं, जबकि बेरियॉन्स लेप्टॉन्स की तुलना में भारी होते हैं। लेप्टॉन्स में अब हम लेप्टॉन्स की कैटेगरी में तीन पार्टिकल आते हैं, इलेक्ट्रॉन हम सभी जानते हैं इससे, मियोन और तीसरा है न्यूट्रिनो।
इलेक्ट्रॉन, म्यून और न्यूट्रॉन। हम सब जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन बहुत हल्का पार्टिकल है दूसरे पार्टिकल्स की तुलना में। न्यूट्रॉन, न्यूट्रिनो तो लगभग मासलेस पार्टिकल है और म्यून भी बहुत हल्का होता है। बेरियन की कैटेगरी में फिर हम इसको दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो है न्यूक्लियॉन्स और दूसरा है हाइपरॉन्स। न्यूक्लियॉन्स जैसा हम जानते हैं ये वो पार्टिकल हैं जो नाभिक के अंदर मिलते हैं और इसमें भी दो वैरायटी हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो न्यूक्लियॉन्स, हाइपरॉन्स, लेप्टॉन्स, बेरियन ये सब कैटेगरी हैं पार्टिकल्स की, लेकिन वास्तव में जो पार्टिकल हैं एलिमेंट्री पार्टिकल वो हुए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। हाइपरॉन्स की कैटेगरी में फिर कई विभिन्न प्रकार के पार्टिकल हैं, एलिमेंट्री पार्टिकल, और वो जो यहाँ शो किए गए हैं इस चित्र में आप देख सकते हैं। तो लैम्डा है, सिग्मा है, के साई और ओमेगा। सिग्मा में फिर तीन वैरायटी हैं पार्टिकल्स की, sigma plus, sigma minus, sigma zero, और के साई में भी दो वैरायटी हैं, के साई माइनस और के साई ज़ीरो। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ये जो श्रेणी, ये जो चित्र है, इसमें पार्टिकल्स को कई कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, श्रेणियों में डिवाइड कर रखा है, लेकिन एलिमेंट्री पार्टिकल जो हैं वो इस श्रेणी में सबसे लास्ट में शो किए गए हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, मैं पुनः बोल रहा हूँ, pi plus, pi zero, K plus, K zero, eta meson, photon और ग्रेविटॉन, ये सब बोसॉन्स की कैटेगरी में आते हैं। बेसिकली ये फील्ड पार्टिकल्स हैं और इनकी जो स्पिन है वो ज़ीरो या एच क्रॉस की इंटीग्रल मल्टीपल होती है, यानी H cross one, two H cross, three H cross, four H cross and so on. और ये बोस आइंस्टीन स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं। दूसरी तरफ जो फर्मियंस कैटेगरी है, इसमें इन सभी पार्टिकल्स की इसके अंतर्गत जो आते हैं उनकी स्पिन हमेशा हाफ इंटीग्रल मल्टीपल होगी, यानी कि अर्थात एच क्रॉस बाई टू या three H cross by two या five H cross by two या seven H cross by two and so on. और ये सभी पार्टिकल्स फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं। फिर इसमें भी कुछ हल्के पार्टिकल हैं, कुछ भारी हैं। हल्कों को हम लेप्टॉन्स की कैटेगरी बनाई गई है और भारी पार्टिकल्स के लिए बेरियन की कैटेगरी बनाई गई है। एक और टर्म यहाँ पर यूज़ होती है पार्टिकल्स की कैटेगरी के लिए, हेड्रॉन्स। हेड्रॉन्स एक कैटेगरी है पार्टिकल्स की जिसमें केयॉन्स, पायोन्स के साथ बेरियन को भी लिया गया है और ये वो पार्टिकल्स हैं जो स्ट्रांगली इंटरेक्टिंग पार्टिकल्स कहलाते हैं। तो स्ट्रांगली इंटरेक्टिंग पार्टिकल्स में जैसा हम देख रहे हैं केऑन एंड पायोन, ये तो बोसॉन्स की कैटेगरी में आते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं इसको।
केयॉन्स और पायोन्स ये बोसॉन्स की कैटेगरी में आते हैं, जबकि दूसरी तरफ जो बेरियन है वो अपने आप में एक अलग कैटेगरी है पार्टिकल्स की। तीनों को मिला के हम कहते हैं हैड्रॉन्स, क्योंकि ये सभी पार्टिकल्स स्ट्रांगली इंटरेक्टिंग पार्टिकल्स हैं। धन्यवाद।